दक्षिण अमेरिका में super food के नाम से मशहूर किनोवा का नाम आपने भी जरूर सुना होगा। अक्सर हेल्दी लाइफ मेंटेन करने के लिए लोग किनोवा का इस्तेमाल करते हैं। यही किनोवा की खेती अब Rajasthan के Pratapgarh में किसानों को मुनाफा दिला रहा है। कुछ सालों से यहाँ पर किनोवा की फसल उगाई जा रही है। इस साल भी किसानों ने खेतों में बुआई की है। अभी ये फसल पूरी तरह से पककर तैयार है और फसल की कटाई के साथ थ्रेशिंग की जा रही है। इस फसल की खेती कम खर्चीली है, जिससे किसानों को रुझान अब किनोवा की खेती की तरफ बढ़ता जा रहा है। अधिकांश गांवों में किसान ने इस साल किनोवा की बुआई की है। विदेश विदेश में किनोवा को superfood इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें प्रोटीन की मात्रा अधिक रहती है। इसके दाने में कैल्शियम और लोहे जैसे मिनरल्स पाए जाते हैं। इसके पत्ते को भी सब्जी की तरह इस्तेमाल किया जाता है। पत्तियों में भी पर्याप्त मात्रा में विटामिन सी और ई भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। हमारे संवाददाता इरफान खान ने पानमोड़ी गांव में जाकर किसानों से खास बातचीत की है। देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट।
मैं गांव कनाड़ का किसान हूँ और एक बीघा का किन- किनोवा बोया था। एक बीघे की किनोवा की फसल में लगभग पाँच से छः की औसत निकल गई है और अ, एक बार दवाई का स्प्रे किया था और निराई गुड़ाई भी एक बार ही की और लगभग चार बाण पिलाई और वैसे अच्छी दूसरे दूसरी फसल से अच्छी फसल है ये।
दक्षिणी अमेरिका की प्रमुख फसल किनोवा की खेती अब काठल की धरा Pratapgarh में होने लगी है। अभी हम मौजूद है Pratapgarh जिले के पानमोड़ी गांव में। यहाँ हमारे साथ खुद किसान ब्रिजेश जी मौजूद है। ब्रिजेश जी, यह फसल की बुआई अब कब से कर रहे हैं
अ, करीब पाँच साल से कर रहे हैं।
और इस फसल के बारे में आपने कैसे सोचा कि इस फसल की बुआई की जाए?
ये हम क्या है कि नई-नई फसलों का उम, देखते रहते हैं म म मीडिया के माध्यम से और गूगल के माध्यम से। तो हमने भी सोचा है कोई नई फसल तो फिर हमने इसका बीज का पता लगवाया और फिर ये हम छोटी साड़ी निम्बाड़ा साइड से इसका बीज लाए और फिर हमने इस फसल को करीब पाँच साल से बो रहे हैं और कंटिन्यू और अब तो काफ़ी रकबे में इसको बोई जा रही है।
पिलाई की बात करें हम तो पिलाई की मात्रा कितनी रहती है इस फसल के दौरान?
पिलाई की इस के लिए बहुत कम पानी चाहिए, तीन या चार पानी चाहिए और सितंबर लास्ट वीक से लेके अक्टूबर के सेकंड वीक तक इसको बोया जाता है और मात्र नब्बे दिन में फसल कट के तैयार हो जाती है, पक के तैयार हो जाती है।
जानकारी के अनुसार ये भी है कि इस फसल को अमेरिका के अंदर गर्मी के मौसम के अंदर बुआई की जाती है और हमारे यहाँ पर जो वातावरण है वह सर्दी का वातावरण है और जो गर्मी शुरुआती गर्मी के अंदर इस फसल की कटाई हो जाती है। अब फसल निकलने के बाद किन मंडियों में इसको आप बेचते हैं?
ये इसके लिए सबसे जो अपने एशिया की प्रमुख मंडी है नीमच, जो औषधि फसलों के लिए है, नीमच और छोटी सादड़ी और निम्बाड़ा, ये तीन प्रमुख मंडियां हैं किनोवा फसल के बिक्री के लिए।
Pratapgarh में इसकी फसल
Pratapgarh में भी इसका कोई व्यापार नहीं है, मतलब कोई पर्सनली लेते हैं लेकिन पर्सनल मतलब इसको लंबे स्तर पे वहाँ तीनों मंडियों में लिया जाता है।
क्या क्या भाव क्या रहता है आपको?
भाव इसका सर पाँच हजार से लेके दस हजार तक का इसका भाव रहता है।
अच्छा, अब भी हमारे साथ में खुद इन ब्रिजेश जी के पुत्र है रौनक जी, वो भी मौजूद है। रौनक जी, इस फसल की बात करें तो इस फसल की शुरुआत कहाँ से हुई?
फसल की शुरुआत तो दक्षिणी मतलब विदेशों से ही हुई है, जो वहाँ पे काफ़ी मात्रा में यूज़ लेते हैं। इसमें क्या हायर प्रोटीन होता है, ग्लूटेन फ्री होता है, तो वहाँ तो काफ़ी यूज़ करते हैं। अभी अपने यहाँ चलन इतना आया नहीं, तो एक्सपोर्ट ही होता है अधिकतर ये। तो इंडिया में तो ये अभी हमारे इधर तो पाँच छः सालों से हो रहा है यूज़ इसका।
इसका बीज किस किन खाने के किन व्यंजनों में काम आ रहा है?
इसका बीज <clears throat> इसकी काफ़ी सारी प्रोटीन्स बार बनती है, इसके कुछ लिक्विड्स भी बनते हैं, जैसे अपने यहाँ फ्रूटी पीते हैं ना, वैसे फ्रूटी पैक बनते हैं इसके काफ़ी सारे विदेशों में तो काफ़ी चलन में है। यहाँ भी आजकल जिम वाले जो एक्सरसाइज करते हैं उनके लिए ये किनोवा और चिया सीड जो भी हैं ये काम आते हैं उसमें।
शुरुआती बात करें तो ये बीज कहाँ से आया था, इंडिया के अंदर कौन लेके आया था, कब से इसकी शुरुआत हुई बुआई की?
इंडिया के अंदर तो सर इतना नहीं पता है मुझे, बट अपने Rajasthan में तो हमारे एक रिश्तेदार है छोटी सादड़ी में, रोहित पाटीदार, वो लेके आए थे, तो उन्होंने यहाँ इंट्रोड्यूस किया था सभी को और अब धीरे धीरे लगभग सभी जगह फैल गया है, सब जगह लोग बोते हैं इसको।
कुछ और भी किसान हमारे साथ मौजूद है पानमोड़ी के, उनसे जानेंगे। सर, आपका क्या नाम है?
गुणवंत पाटीदार।
गुणवंत जी, आप भी इस फसल की बुआई कर रहे हैं कि किस तरीके से मुनाफा मिल रहा है आपको, कितना लागत में आपके क्या खर्चा आ रहा है?
जी जी बिल्कुल। जी उसमें खर्चा तो बिल्कुल कम है सर, मुनाफा अच्छा है और कम पानी में पैदावारी हो जाती है।
जी बिल्कुल, यहाँ Pratapgarh की बात करें तो यहाँ पानी की काफी समस्या भी है। गर्मी के दौरान यहाँ अभी फिलहाल की स्थिति की बात करें तो अब फसल के लिए पानी की जो पर्याप्त मात्रा होती है वह पर्याप्त मात्रा अब फिलहाल पानी की नहीं मिल पाएगी। और किनोवा की बात करें तो जो इस और जो किनोवा की और किसानों का जो रुख बढ़ रहा है वह काफी बेहतरीन है। अब हम एक और बात करेंगे कि जो Pratapgarh में इस मंडी, Pratapgarh मंडी की बात करें तो इस फसल को आप जब निकलने के बाद देने के लिए, बेचने के लिए जाते हैं तो आपको नीमच और निम्बाड़ा जाना पड़ता है। तो आपकी सरकार से क्या मांगे है कि जब ये फसल निकले तो नगर अपने Pratapgarh मंडी के अंदर ही ले ली जाए?
Pratapgarh भी अ श्रेणी की मंडी है और काफ़ी अच्छी मंडी है, लेकिन पर्टिकुलर हम भी सरकार से डिमांड करते हैं कि भाई इस किनोवा और जो दूसरी औषधि फसलें हैं इनको भी Pratapgarh मंडी में खरीदा जाए तो किसानों को बहुत अच्छा फायदा मिलेगा और उनका ट्रांसपोर्टेशन वगैरह बचेगा।
जी बिल्कुल, Pratapgarh में भी जो मंडी है उसमें भी लगातार जो किसान है वो मांग कर रहे हैं कि जो किनोवा की फसल है वह खरीदी जाए, जिससे कि किसानों को भी काफी आमदनी में फायदा होगा। कि इस फसल की बात करें तो कम आमदनी में ज्यादा मुनाफा इस फसल में देखा जा रहा है। और प्रोटीन की मात्रा की बात करें तो जो प्रोटीन की मात्रा है वह भी काफी बेहतरीन है। Pratapgarh से एनडीटीवी के लिए सहयोगी संजय जैन के साथ इरफान खान की रिपोर्ट।